प्यारे बच्चों नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत PKT educational update चैनल में। और स्टूडेंट्स, अभी कोरोना के कारण जो दो साल से जो सिलेबस है आपका उसमें काफ़ी कुछ चेंजेस हो गया है। तो मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पर बता रहा हूँ class 10th के मैथमेटिक्स सब्जेक्ट के इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए और हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स और इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए class 10th के सभी सब्जेक्ट के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको मेरे इस चैनल पर मिल जाएंगे। बहुत जल्दी सारे वीडियोस आने वाले हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा ताकि सभी इंपॉर्टेंट अपडेट आपको टाइम पर मिलती रहे। तो हम class 10th के 2022-23 के एनुअल एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख रहे हैं। तो मैं चैप्टर वाइज यहाँ पर बता रहा हूँ, साथ ही डिलीट पोर्शन को भी स्टूडेंट डिस्क्राइब कर रहा हूँ प्रॉपरली ताकि आप समझ सकें कि क्या है जो आपको 2022-23 की वार्षिक परीक्षा के लिए नहीं पढ़ना है। तो रिक्वेस्ट करूंगा कि पूरे वीडियो को आप बिना स्किप किए देखिएगा, पूरे वीडियो को ध्यान से देखिएगा और जितने इंपॉर्टेंट बता रहा हूं वो पूरे अच्छे से आपको करना है, क्योंकि 75 नंबर का आपका पेपर आएगा, 25 नंबर इस बार प्रोजेक्ट के हैं, तो आप पूरे में से पूरे 75 नंबर ले सकें। इसके लिए मैं यहाँ पर आप लोगों को मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे टिक लगा रहा हूँ। English medium class 10th mathematics, तो यहाँ पर हम कंटेंट्स देखें स्टूडेंट्स तो सारे चैप्टर्स हैं, क्या-क्या डिलीट हुआ है वो भी मैं अभी बताते जाऊँगा। पर चैप्टर 11 जो कंस्ट्रक्शन था ये पूरी तरह से आपके सिलेबस से हट चुका है, इस चैप्टर में से कुछ भी नहीं आएगा, तो आपको चैप्टर 11 जो है वो छोड़ देना है। इसके बाद चैप्टर 1 हम देखें रियल नंबर्स, तो इसमें टोटल 6 मार्क्स हैं नए ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग 2022-23 के एनुअल एग्जाम के लिए, और 2 नंबर के 2 क्वेश्चंस यहाँ पर आना है और ऑब्जेक्टिव 2 नंबर के आना है। तो स्टूडेंट ऑब्जेक्टिव के लिए मैं एक अलग से वीडियो लेकर आऊँगा, आप लोग चैनल से जरूर जुड़े रहिएगा क्योंकि काफ़ी एग्जाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट अपडेट आपको टाइम टाइम पर मिलती रहेगी। तो पूरे ऑब्जेक्टिव के जो 30 नंबर्स के आने हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है इस बार, तो वो अलग से वीडियो आएगा। रियल नंबर्स में हम देखें स्टूडेंट तो जो पहली वाली एक्सरसाइज है एक्सरसाइज 1.1 ये पूरी तरह से डिलीट हो गई है, हट चुकी है, तो इसमें से आपको कुछ नहीं करना है। फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक, तो यहाँ पर आप देखेंगे थ्योरम है, इसको आपको याद करना है क्योंकि वन वर्ड में भी ये आ सकती है और फिल इन the blanks या choose the correct answer type में भी इसको पूछ सकते हैं। तो सीधे फिर हम अब मैथ्स की तरफ देखें तो एग्जाम्पल 6 7 8 मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये तीनों आपको करना है। और एक्सरसाइज 1.2 केवल एक एक्सरसाइज है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गई है आपके लिए। वैसे तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि पूरी एक्सरसाइज आप अच्छे से कर लीजिएगा क्योंकि वन चैप्टर में आपको केवल एक ही एक्सरसाइज करनी है, पर सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है उसमें फर्स्ट जो है प्राइम फैक्टर निकालना, कोई सा भी मैथ्स आ सकता है, सिंपल है, सबको अच्छे से बनते हैं। सेकेंड एलसीएम एचसीएफ निकालना है और इस फार्मूले से वेरीफाई भी करना है।
फिर एलसीएम एचसीएफ है प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से। इसके बाद फोर्थ वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत अच्छे से आपको आना चाहिए। इसके बाद सिक्स वाला भी सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, तो वैसे मैं सजेस्ट करूँगा कि ये वाली एक्सरसाइज पूरी कर लीजिएगा। और इसके बाद एक्सरसाइज जो वन पॉइंट थ्री है, इसमें मैं एग्जाम्पल टेन और एग्जाम्पल इलेवन को ही बताना चाहूँगा कि दो अच्छे से कर लीजिएगा, बाकी ज़्यादा नंबर के हैं, दो नंबर के क्वेश्चन ही आना है तो बाकी क्वेश्चन इसमें से नहीं आएंगे। तो एक ही एक्सरसाइज देखा जाए तो आपको अच्छे से करना है। फिर एक्सरसाइज वन पॉइंट फोर भी पूरी तरह से डिलीट हो गई है और स्टूडेंट जो एक्सरसाइज डिलीट हुई है उसके ना तो आपको एग्जाम्पल करना है, ना ही उससे रिलेटेड ऑब्जेक्टिव एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो केवल जो एक्सरसाइज आएगी वही करना है। समरी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है चूज़ the correct answers के लिए, ऑब्जेक्टिव टाइप के जो भी क्वेश्चंस आते हैं उनके लिए, तो समरी ज़रूर पढ़िएगा, पर वही इसमें पढ़ना है जो हमारे एग्जाम से रिलेटेड है, जो डिलीट पोर्शंस है उनको नहीं करना है। चैप्टर टू पे आते हैं, पॉलिनॉमियल्स जो है इसमें फाइव मार्क्स हैं टोटल, दो मार्क्स के इसमें भी दो क्वेश्चन है और ऑब्जेक्टिव एक आएगा। ऑब्जेक्टिव के लिए मैंने बता ही दिया है कि मैं वीडियो लेकर आऊँगा। तो यहाँ पर सीधे एक्सरसाइज टू पॉइंट वन ओरल ही है, आपको बताना है कि कितने जीरोस हैं, तो ये बस समझने के लिए। इसके बाद सीधे हम चलें एग्जाम्पल टू, थ्री और फोर, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये तीनों एग्जाम्पल आपको अच्छे से आना चाहिए क्योंकि कई बार एग्जाम में पूछ चुके हैं। इसके बाद फिर सीधे एक्सरसाइज टू पॉइंट टू, इस चैप्टर में भी एक ही एक्सरसाइज है जो आपको करना है क्योंकि डिवीजन एल्गोरिथम पर पॉलिनॉमियल्स ये पूरी तरह से डिलीट हो गई है, तो जो एक्सरसाइज टू पॉइंट थ्री है एंड मिसलेनियस एक्सरसाइज जो ऑप्शनल है ये भी आपको नहीं करना है, तो टू पॉइंट थ्री और टू पॉइंट फोर नहीं करना है। टू पॉइंट वन तो जो है वो ओरल ही है, तो यहाँ टू पॉइंट टू एक्सरसाइज के दोनों मैथ्स आपको आना चाहिए, फर्स्ट और सेकंड, इसमें जीरोस फाइंड करना है। काफ़ी कुछ ये इस टाइप के मैथ जो है वो एग्जाम में आ चुके हैं, यहाँ पर भी हम देखें तो ये कई बार पूछ चुके हैं, पर मैं सजेस्ट करूँगा कि अब एक ही एक्सरसाइज करना है चैप्टर से तो आप पूरे ही कर लीजिए। और एग्जाम्पल खासकर जो मैंने बताए हैं, समरी आपको देखना ही है, फिर मैं वीडियो लेकर आता ही हूँ ऑब्जेक्टिव के लिए। यहाँ पर थर्ड चैप्टर देखें, pair of linear equations in two variables, seven marks हैं चैप्टर पर, दो मार्क्स का एक क्वेश्चन आएगा, फोर मार्क्स का फिर एक आएगा और ऑब्जेक्टिव एक नंबर का है। तो इस चैप्टर से क्या क्या इंपॉर्टेंट है देखते हैं। ऑब्जेक्टिव के लिए अभी हम देखें तो यहाँ पर आप पेज नंबर 46 पे ऊपर ये तीनों जो पॉइंट है ये अच्छे से आपको रीड करना है, याद करना है। इसके बाद ये टेबल जरूर आप देखेंगे, unique solution, infinitely many solution या नो सॉल्यूशन की कंडीशन हर साल एग्जाम में जो है वो पूछी जाती है। यहाँ भी आप देख सकते हैं ये जो पॉइंट है।
3.2 एक्सरसाइज में क्योंकि इसमें दो नंबर के क्वेश्चन भी आना है तो सेकंड थर्ड आप देखेंगे सिंपल है। इसके बाद फिफ्थ वाला काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये करना है। इसके बाद सब्स्टिट्यूशन और एलिमिनेशन जो मेथड है, तो यहाँ एक्सरसाइज हम देखें 3.3, इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है first second and third, first के second very very most important है। इसके बाद थर्ड का फर्स्ट सेकंड थर्ड, और यहाँ पर हम देखें तो फिफ्थ और सिक्स्थ, ये आप लोगों को अच्छे से आना चाहिए। फिर एग्जाम्पल 12 देखें एलिमिनेशन मेथड से। और स्टूडेंट्स एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि यदि एग्जाम में आता है कि सॉल्व द इक्वेशंस, यदि यही मैथ्स, तो आप किसी भी मेथड से कर सकते हैं, एलिमिनेशन या सब्स्टिट्यूशन से। बट यदि लिखा आता है एग्जाम में कि आपको solve the equation by substitution method या एलिमिनेशन मेथड, तो आपको उसी से करके आना है, अदरवाइज आपके नंबर कट जाएंगे और जीरो नंबर दे दिया जाएगा, क्योंकि आंसर सभी में सेम आएगा दोनों मेथड से, पर जिससे पूछा जाए उसी मेथड से आपको करके आना है, नहीं तो नंबर नहीं मिलेंगे। कॉपी कैसे चेक होती है, किस तरह कॉपी में लिख कर आना है एनुअल एग्जाम में, और क्या ट्रिक और टिप्स हैं अच्छे नंबर लाने के लिए, वो सारे वीडियो आपको मेरे इस चैनल पर मिलेंगे रियल फैक्ट के साथ। तो क्योंकि मैं खुद भी एक टीचर हूँ, कॉपी चेक करता हूँ, तो किस तरह हम लोग कॉपी चेक करते हैं उसके बारे में वीडियो आपको मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आप उनकी लिंक देख सकते हैं। यहाँ 3.4 एक्सरसाइज में फर्स्ट का फर्स्ट सेकंड थर्ड इंपॉर्टेंट है। फिर यहाँ वर्ड्स प्रॉब्लम में आए तो फर्स्ट सेकंड का फर्स्ट सेकंड और ये थर्ड भी आप कर सकते हैं। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड हट गई है, बट इसके जो यहाँ पर ऑब्जेक्टिव के लिए आप देख सकते हैं पेज नंबर 59 पे नीचे ये इंपॉर्टेंट है तीनों पॉइंट। और ये वाले इस टाइप के मैच जरूर आएंगे। एग्जाम्पल 15 16 आपको करना है। और फिर एक्सरसाइज 3.5 का केवल सेकंड वाला मैच जो फर्स्ट सेकंड है ये आप लोगों को करना है अच्छे से। इसके बाद एग्जाम्पल 17 आप देखेंगे और यहाँ पर फिर हम देखें तो सीधे 3.6 एक्सरसाइज में फर्स्ट सेकंड फर्स्ट का और सेकंड का फर्स्ट करना है। एक चीज़ और मैं इम्पॉर्टेंट है बता दूं कि दो साल में डिलीट पोर्शन भी जो है, जो रिड्यूस सिलेबस हुआ है स्टूडेंट, वो अलग अलग टाइप में हुआ है। पिछले साल ये एक्सरसाइज नहीं थी पर इस साल है, तो क्या क्या रिड्यूस सिलेबस है वो भी आप साथ में देखते रहिएगा, क्योंकि 3 चैप्टर में केवल क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड ही रिड्यूस हुआ है, बाकी सब है। ऑप्शनल एक्सरसाइज में यहाँ पर फिफ्थ और सिक्स्थ एट्थ वाला मैथ्स, ये दो आप लोग देख सकते हैं। समरी आपको यहाँ पढ़ना ही है अच्छे से। उसके बाद फोर्थ चैप्टर पे आते हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशंस 5 नंबर हैं, 2 नंबर का एक मैथ्स आना, ऑब्जेक्टिव 3 आना है, तो इसमें 2 नंबर्स के हैं। एग्जाम्पल 2 काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपको करना है। इसके बाद सीधे फिर आप देखेंगे तो एग्जाम्पल 4 5 पेज नंबर 75 पर, और 4.2 एक्सरसाइज में फर्स्ट का first, second, fourth and fifth, ये फैक्टराइजेशन मेथड जो है वो नाइन्थ और एट्थ में भी आपने पढ़ी है। इसके बाद थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, ये वर्ड्स प्रॉब्लम में ये वाले मैथ्स करेंगे। इसके बाद कंप्लीटिंग द स्क्वायर आपको नहीं आएगी इस चैप्टर से, पर जो फार्मूला मेथड है उससे आपको मैथ्स करने के लिए आएंगे। तो 4.3 का आपको फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ करना है फार्मूले मेथड से रिलेटेड। इसके बाद सीधे फिर हम देखें पेज नंबर 89 पे, तो एग्जाम्पल 16, इसके ऊपर जो पॉइंट लिखे हैं तीनों ये ऑब्जेक्टिव टाइप के लिए रहेंगे, ये आपको अच्छे से करना है। और यहाँ पर 4.4 एक्सरसाइज में फर्स्ट के सारे क्वेश्चंस करना है एंड सेकंड के ये दोनों, तो इतने इस चैप्टर में आपको फोर्थ चैप्टर में करना है। समरी आप लोगों को पढ़ना ही है। इसके बाद चैप्टर 5 देखें, काफ़ी सिंपल भी है, पर यहाँ पर अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में दो नंबर का ही एक क्वेश्चन आना, ऑब्जेक्टिव 3 आने हैं। और mp board ने काफ़ी सिंपल कर दिया है कोविड के बाद से, दौर है, काफ़ी स्टूडेंट्स की अच्छे से पढ़ाई नहीं हुई है पिछली क्लासेस की भी, तो आप लोग पहली बार बोर्ड एग्जाम दे रहे हैं तो 75 नंबर का पेपर हो गया है, 25 नंबर आपको स्कूल से मिलेंगे प्रोजेक्ट के, वो भी आपकी परसेंटेज बढ़ाएंगे। और जो पेपर है उसमें भी आप पूरे 75 नंबर ला सकें, इसलिए मैं यहाँ आपको पूरे ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग और डिलीट जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर टिक लगवा रहा हूँ। तो 5 चैप्टर में आप देखें पेज नंबर 98 पे एग्जाम्पल फर्स्ट सेकेंड, 5.1 एक्सरसाइज में सेकंड थर्ड ये पूरे करना है, छोटे छोटे से मैथ्स हैं। इसके बाद सीधे हम चलते हैं पेज नंबर 102 पर, एग्जाम्पल 3 4 5 6 7 8, क्योंकि ज़्यादा इसमें है नहीं एक्सरसाइज में। यहाँ पर फिर 5.2 एक्सरसाइज देखते हैं। फोर्थ वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार mp board में आ चुका है। फिफ्थ है, सिक्स्थ है, सेवन्थ है, इसके बाद 13 है, फिर 17 है। इस टाइप के मैथ्स आपको करना है। सम ऑफ एंड एपी में एग्जाम्पल 11 12, एग्जाम्पल 14, और इसके बाद 5.3 एक्सरसाइज में फर्स्ट सेकंड थर्ड का first second fifth and ninth, और इसके बाद फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं फोर्थ वाला जो मैथ्स है ये, और टेंथ वाला आप देख सकते हैं। इसके बाद ये कुछ नहीं करना है, ये बुक में पुराने टिक लगे हैं, जो मैं बोल रहा हूँ वही करना है। फिर इस चैप्टर में ऑप्शनल एक्सरसाइज भी नहीं करना है। सिक्स चैप्टर में देखें काफ़ी टफ पड़ता है स्टूडेंट्स को, ट्रेंगल्स वाला है, इसमें से डिलीट कुछ नहीं हुआ है, बट नंबर्स काफ़ी कम है, 2 नंबर का ही एक क्वेश्चन आना है, ऑब्जेक्टिव 3 आना है, टोटल 5 मार्क्स हैं। तो 2 नंबर में क्या क्या इंपॉर्टेंट है वो हम देख लें, इससे काफ़ी fill in the blanks type के क्वेश्चंस भी आते हैं। 6.1 फर्स्ट पूरा करना है, थर्ड क्वेश्चंस करना आपको, सिमिलर ट्रेंगल्स की डेफिनेशंस याद होना चाहिए। इसके बाद 6.1 थ्योरम आपको याद करना है, प्रूव करने के लिए नहीं आएगी, बस स्टेटमेंट आपको पढ़ना है, याद करना है इसका, इसका जो कन्वर्स है उसका भी स्टेटमेंट आपको याद करना है 6.2 में। और फिर सीधे देखें तो एग्जाम्पल 3 पेज नंबर 127 पर एक्सरसाइज 6.2 से फर्स्ट वाला मैथ्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद सेकंड जो है वो आपको तीनों करना है। फिर हम देखें यहाँ पर तो एग्जाम्पल 4, इसके बाद एग्जाम्पल 7 और एक्सरसाइज 6.3 में आपको फर्स्ट करना है पूरे, ये डायग्राम सहित कई बार आ चुके हैं। इसके बाद सेकंड वाला क्वेश्चन आपको करना है, फिर इसमें 15 वाला जो क्वेश्चन है केवल ये आपको करना है। और एरिया ऑफ सिमिलर ट्रायंगल में एक्सरसाइज 6.4 का फर्स्ट वाला आप करेंगे और फोर्थ वाला इसका देखेंगे। तो ये अभी से आप लोग अच्छी तैयारी कर लीजिएगा। थ्योरम कोई सी नहीं आएगी प्रूव करने के लिए क्योंकि केवल 2 नंबर का क्वेश्चन आना है। एग्जाम्पल 11 जो है पेज नंबर 147 पर, ये आप लोग अच्छे से करेंगे। एक्सरसाइज 6.5 इसमें फर्स्ट, फोर्थ, फिफ्थ एंड सिक्स्थ ये वाला आपको करना है और इसके बाद नाइन्थ वाला प्रश्न करना है, जो क्वेश्चन है वो आपको करना है। और इसके बाद फिर एक्सरसाइज 6.6 आपको कुछ भी नहीं करना है, इसमें ऑप्शनल एक्सरसाइज में समरी आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री चैप्टर 7 देखें स्टूडेंट, 5 नंबर है, 2 मार्क्स का, इसमें भी एक क्वेश्चन आना, ऑब्जेक्टिव 3 आने हैं। तो एग्जाम्पल 2 काफ़ी इंपॉर्टेंट है इसका। इसके बाद एग्जाम्पल 4 आप लोग करेंगे और एक्सरसाइज 7.1 में फर्स्ट के तीनों क्वेश्चंस आपको करना है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। थर्ड फोर्थ करना है, इसके बाद 7 एंड 8 आपको देखना है। और सेक्शन फार्मूले में हम यहाँ पर देखें तो एग्जाम्पल 6 पेज नंबर 164 पर आप देखेंगे और इसके बाद एग्जाम्पल 10 7.2 एक्सरसाइज में फर्स्ट, फोर्थ, सिक्स एंड 7 केवल ये क्वेश्चन देखना। एरिया ऑफ ट्रायंगल जो है वो आपके सिलेबस से डिलीट हो गया इस साल, तो 7.3 एक्सरसाइज आपको नहीं करना है, ना ही आपको ऑप्शनल एक्सरसाइज 7.4 का कोई मैथ्स करना है। 8 चैप्टर इंट्रोड्यूस टू ट्रिग्नोमेट्री काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर था, पर इस बार इसमें भी mp board ने जो है 2 मार्क्स का एक ही क्वेश्चन दिया है, बड़े क्वेश्चन सारे हटा दिए हैं जो काफ़ी डिफिकल्ट स्टूडेंट को पढ़ते हैं, फार्मूले भी याद करने पड़ते हैं, पर ऑब्जेक्टिव है तो फार्मूले तो आपको देखना पड़ेगा। टोटल 5 नंबर है, देखते हैं इसमें कौन कौन से मैथ्स हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्पल 1 करेंगे आप, 2 करेंगे, इसके बाद एग्जाम्पल 4 देखेंगे और एक्सरसाइज 8.1 से आप लोग सेकंड, थर्ड, फोर्थ एंड सिक्स्थ वाला मैथ्स यहाँ पर एक्सरसाइज 8.1 से देखेंगे। 8.2 में एक्सरसाइज 8.2 का फर्स्ट का फर्स्ट एंड सेकंड आप लोग करेंगे। इसके बाद एग्जाम्पल 8 जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम इसका एक्सरसाइज का 8.2 का थर्ड क्वेश्चन जो है। और फिर सीधे हम चलें एक्सरसाइज 8.3, यहाँ पर 9 टेंथ एक्सरसाइज 8.3 का first, second, third, fourth, fifth और इसके बाद फिर सीधे 8.4 में भी हम देखेंगे तो यहाँ पर थर्ड वाले क्वेश्चंस करना है। और इसके बाद एग्जाम्पल 13 जो है वो आप देखेंगे, छोटा सा मैथ्स है इसलिए। सम एप्लीकेशंस ऑफ ट्रिग्नोमेट्री जो ट्रिग्नोमेट्री पे बेस्ड है, 5 मार्क्स इसमें, 3 मार्क्स का एक क्वेश्चन आएगा और ऑब्जेक्टिव 2 आएंगे। और इसमें हम देखेंगे तो एग्जाम्पल 1, एग्जाम्पल थ्री ये आपको करना है। इसके बाद एग्जाम्पल फाइव आप लोग देखेंगे, डायग्राम बनाना इसमें कंपलसरी है। एग्जाम्पल सिक्स, और इसके बाद आपने अपने स्कूल के टीचर से या कोचिंग में जहां आप जाते हैं वहां टीचर से ये समझ लिए होंगे, कोर्स भी लगभग हो चुका होगा आपका स्कूल और कोचिंग में। तो 9.1 आप देखेंगे, फर्स्ट सेकंड इंपॉर्टेंट है, इसके बाद फोर्थ एंड फिफ्थ है, और इसके बाद 16 जो क्वेश्चन है वो आपका इंपॉर्टेंट है। समरी आपको याद करना है, यहाँ पर ये काफ़ी वन वर्ड में पूछ चुके हैं। Angle of elevation, line of sight और डिप्रेशन की जो डेफिनेशन है। सर्कल जो चैप्टर है टेन चैप्टर, इसमें भी फाइव मार्क्स हैं स्टूडेंट, थ्री मार्क्स का एक क्वेश्चन है, ऑब्जेक्टिव दो आना है। और ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ मैं, आप इसके अलावा परीक्षा बोध, परीक्षा अध्ययन कुछ भी पढ़ें उसमें भी बहुत सारा पोर्शन दे दिया है जो नहीं आने लायक है। थ्योरम 10.1 मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लास्ट ईयर भी आई थी। इसके बाद 10.1 एक्सरसाइज करना है फर्स्ट सेकंड, फिर सीधे 10.2 जो थ्योरम है ये भी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपको करना है। और यहाँ पर एक्सरसाइज 10.2 में आए स्टूडेंट तो फोर फिफ्थ सिक्स सेवन, जिसमें फोर्थ तो जो है वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है और बाकी सेवन, इसके बाद आप इलेवेंथ करेंगे, पर सेव ये फोर्थ और जो थ्योरम दो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चैप्टर इलेवन पूरी तरह से डिलीट हो गया है, आपको देखना ही नहीं है, कंस्ट्रक्शन इस बार हटा दिया गया है। चैप्टर ट्वेल्व पे आते हैं सीधे, एरिया रिलेटेड टू सर्कल्स, पाँच नंबर है इसमें, तीन नंबर का एक क्वेश्चन आना, ऑब्जेक्टिव दो आने हैं, ये आप याद रखेंगे जो फार्मूला यहाँ पे दिया है। इसके बाद आप सीधे 12.1 पे फर्स्ट सेकंड क्वेश्चंस करेंगे, ये इस पर ध्यान नहीं देना है, जो टिक लगे मैं जो बता रहा हूँ वही करना है। तो फर्स्ट सेकंड 12.1, इसके बाद सीधे फिर 12.2 पे आते हैं, पर उसके पहले एग्जाम्पल तो कुछ नहीं है इसमें इंपॉर्टेंट। तो first second third and eighth वाला क्वेश्चन आप करेंगे और फिर इसके बाद एग्जाम्पल फाइव आप देखेंगे पेज नंबर 233 पर, और 12.3 एक्सरसाइज से फर्स्ट सेकंड थर्ड ये क्वेश्चंस आपको देखना है। सेवन्थ देखना है जो काफ़ी आ चुका है mp board में काफ़ी बार। समरी आपको पढ़ने, फार्मूले याद करने। Surface area and volume six marks हैं टोटल, फोर मार्क्स का एक क्वेश्चन आना, ऑब्जेक्टिव दो आना है। और सबसे अच्छी बात कि इसमें जो है वो काफ़ी जो पोर्शन है वो डिलीट हो गया इस साल के लिए। तो 13.1 हम देखेंगे, first second third fourth sixth ये क्वेश्चंस करना है। 13.2 का केवल वन करना है फर्स्ट वाला, और कुछ भी नहीं करना है क्योंकि बाकी दोनों एक्सरसाइज 13.3 एंड 13.4 आपकी डिलीट हो गई है सिलेबस से, तो ये दोनों एक्सरसाइज नहीं करना है। स्टार्टिंग की दोनों एक्सरसाइज है जिससे सेलेक्टेड मैथ्स मैंने बता दिया, ऑप्शनल एक्सरसाइज भी आपको नहीं पढ़ना है, ये भी नहीं करना है, सीधे समरी आप लोग पढ़ेंगे।
स्टेटिस्टिक्स पे आते हैं जो फाइव मार्क्स में फोर मार्क्स का एक क्वेश्चन आना और एक ऑब्जेक्टिव आना है, तो फोर मार्क्स के लिए ये चैप्टर है भी। तो यहाँ पर मीन, मीडियन और मॉड तीन चीज़ आपको निकालने के लिए आती है, तीनों से रिलेटेड एक क्वेश्चन आ सकता है। एग्जाम्पल टू आप करेंगे, बस कैलकुलेशन करना है, समझने में आसान है, डायरेक्ट मेथड है। इसके बाद अज्यूम मीन मेथड है और स्टेप डेविएशन किसी से भी आप कर सकते हैं, सभी ने पढ़ी होगी। 14.1 में फर्स्ट सेकंड थर्ड, इसके बाद सिक्स्थ वाला क्वेश्चन आप करेंगे, नाइन्थ कर लेंगे, बाकी सब करने की ज़रूरत नहीं है। Example five very most important है, मॉड के पे रिलेटेड है ये। 14.2 में फर्स्ट सेकंड आप करेंगे और इसके बाद हम देखें यहाँ पर ये वाला फार्मूला आप लोग ज़रूर याद रखेंगे। इसके बाद 14.3 में स्टूडेंट्स फर्स्ट सेकंड और इसके बाद सिक्स सेवन्थ है और फिर लास्ट वाली एक्सरसाइज आपकी डिलीट हो गई, तो ये नहीं करना है। एक्सरसाइज 14.4 इसमें से जो है वो कुछ भी नहीं आएगा। फिर चैप्टर 15 देखें यहाँ तो सिक्स मार्क्स हैं, टू मार्क्स के टू क्वेश्चन हैं, ऑब्जेक्टिव टू हैं, बहुत छोटा सा चैप्टर है, इसमें एक ही एक्सरसाइज है और छोटे छोटे से मैथ्स हैं, और फर्स्ट सेकंड थर्ड। और ये वाला फार्मूला ज़रूर आप लोग याद करिएगा अच्छे से क्योंकि आता है। इसके बाद एग्जाम्पल फोर्थ आप करेंगे, एग्जाम्पल फिफ्थ एंड सिक्स्थ भी आ चुका है दो तीन बार, एग्जाम्पल एट, और काफ़ी सिंपल एक्सरसाइज है, सभी को समझ में आती होगी, प्रॉपर व्यवहारिक है ये। और 15.1 के फर्स्ट करना, फिल इन द ब्लैंक्स, ये वाला जो फिफ्थ मैथ्स है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एट्थ नाइन्थ आप देखेंगे। इसके बाद ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन एंड एटीन और इसके बाद इसका नाइनटीन मैथ जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ऑप्शनल आपको नहीं करना है इसमें भी। तो स्टूडेंट ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने class 10th English medium के स्टूडेंट्स के लिए 2022-23 exam के लिए बता दिए हैं। पूरे 75 से 75 नंबर आप लोग लेके आइए, चैनल से जुड़े रहिए, डिस्क्रिप्शन में जरूर देखिएगा कैसे कॉपी चेक होती है, कॉपी में कैसे लिख कर आना, और समय समय पर मैं एग्जाम से रिलेटेड वीडियो आपके लिए लेकर आता रहूँगा। चैनल से जुड़े रहिए। पुनः निवेदन करूंगा कि जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वे सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि सभी इंपॉर्टेंट अपडेट टाइम पर मिलती रहे। Thank you, thank you so much.